नमस्कार विद्यार्थी मित्रों हूँ प्रकाश्वर स्री सनफ्लावर विद्याले खोलडिया द्वती आपनू स्वागत करूछू आजे आपने धोरण अग्यार विशय SPCC एटले के वानिजियक पत्रवेवार अने सेक्रेटरियल प्रेक्टिस नियंदर प्रक्राण एक माहीती संचार नो अर्थ अने तेनी जुदी-जुदी पद्धतियों एना विशय अभ्यास करवानों छे अगणना विडियो नियंदर विध्यार्थी मित्रों आपने माहीती संचार नो अर्थ अने माहीती संचार नी प्रक्रिया तथा माहीती संचार माटे उप्योग मा लेवा मा आवती जुदी-जुदी पद्धतियों जेवी के मोखिक माहीती संचार लेखित माहीती संचार द्रस्य माहीती संचार द्रस्य स्राव्य माहीती संचार आने मौन माहिती संचार विशे माहिती मेडवी गया चिये ते पैकी सवथी महत्वरी एवी बे माहिती संचार नी पद्धती छे जे वधुमा वधु उप्योगमा लेवा मा आवे छे ते पैकी नी सवथी पहली पद्धती छे मौखिक माहिती संचार नी पद्धती एना विशे आपने आज़े अभियास करवानो छे तो जो ये विध्यार्थी मित्रो, मोखिक माहिती संचारनी पद्धती ध्यानाप जो विध्यार्थी मित्रो, कि मोखिक माहिती संचार अपने जोई गया छी है कि ज्यारे माहिती नी आपले पासा अने सब्दनों उप्योग करीने अवाज द्वारा करवा मां आवे तो एने मौखिक माहिती संचार कहे छे तो माहिती संचार माटे उप्योगी साधन इटले भासा सवथी अगतियनु साधन चे ए भासा छे माहिती संचार करवो होई तो सवथी पहला भासानी जरूर परे छे तेने समझवा अने उप्योग मा लेवा मा के तेमा पारंगत थवा माटे चार प्रकारना कौशल्यनों प्रयोग था आए छे मौखी माहीती संचार करवा माटे चार प्रकारना प्रयोग काउसलिय एनो प्रयोगो नो उप्योग करवा माँ आवे छे माहीती नू आदान ने प्रदान करवा माटे करवा नो आपी था अधी नुके ब करवा माँ आवे तो सवथी पेला सवथी पेला सवथी पेला प्रदाने सकार उंगो काम अने वात्या पछि लखवनों आँ चार प्रयोग द्वारा माहितीनु आदान अने प्रदान थह सके छे तो मोखिक माहितीनी वाद करिए तो मोखिक माहिती संचार मां बोलना एमी पासा के सब्ध नो अने वाक्य रच्नानों उप्योब करीने जरुरियात मुजब हावभाव अने हलंचलन नो प्रयोग करी मोट्टे थी बोलीने माहिती नी आपले करवानों प्रयत्न करें छे जेथी सांभडनार ने समझ पड़े एटले के मोखिक माहिती संचार नियंदर माहिती मोकलनार एटले के बोलनार व्यकती एवी भाषा अथ्वा सब्द नो प्रयोग करे छे अने योग्य वाक्य रजनानो उप्योग करी जरुरी हाव भाव नो उप्योग करी ने माहिती नी आपले करवानो प्रहत्न करे छे जे थी आ प्रहत्न करवा पाचर नो हेतु सुए तो के सांबरनार व्यक्ती छे एने बोलनार व्यक्ती द्वारा जे माहिती रजु करवा मां आवेली छे आ माहिती बराबर समझाए आ हेतु थी मोखिक माहिती संचार बी पद्धती नो उप्योग करवा मां आवे छे आप ददी मा व्यक्ती व्यक्ती वच्चे माही ती संचार थाई सके छे एक व्यक्ती बिजी व्यक्ती साथे माही ती संचार करी सके छे व्यक्ती जूत वच्चे एलेके एक व्यक्ती बोलनार होई आने सांबण नार जूठ होई एरितेबं माहीती संचार थे सखे चे जूठ अने व्यक् Juice एले के बोलनार जूठ होई तो प्रेस कॉनफ़ेंस ने अंदर जुदा जुदा पत्रह खारो चे एक प्रश्ण पुछे अनि सांपणनार इले के वक्ता होई ए जवाब आपता होई छे तो जूथ अने व्यक्ती वचे पन माहिती संचार थाई सके छे अनि चोथु गिदू जूथ जूथ वचे माहिती संचार सक्य बने छे मौखिक माहिती संचार नी पद्ध दीमा चार रीते माहिती संचार थाई सके छे व्यक्ती वचे विजू व्यक्ती अनि समुवचे त्रीजू जूथ अनि व्यक्ती वचे अनि चोथु जूथ अनि जूथ वचे माहिती संचार सक्य बने छे आ प्रकार्णा माहिती संचार मा सवती बेल वावे वाच्चित, वार्तालाप, संवान, गोष्ठी, भासन औने जूत चर्चा वगेरे एना उदाहराणों छे के एना द्वारा मौखिक माहिती संचार करवामा आवे छे आ पद्धती छे एना फाइदाहों छोई तो आ पद्धती छे एना सवती पहलों फाइदों छे तो के सवती पहलों फाइदों छे आ पद्धती छे इसवती सरण हाथ वगी औने सवती वदू वपराती पद्धती छे कारण के मौखिक माहिती संचार नी अंदर पाशा औने सब प्रयोग करी अने अवाज द्वारा माहीती नी आपले करवामा आवे चे अने आ कौशलिय दरेक व्यक्ति पासे होई छे दरेक व्यक्ति भासे अवाज भासा अने सब्द भई छे अने आथवगी पद्धती छे अने सवती सरट दुनिया नी दरेक व्यक्ति छे ए आ पद्धती नो उप्योग करती जोवा मडे छे त्यार पछी भीजो फाइदों छे मोखिक माहिती संचार नी पद्धती मा कागड अने पेन नी जरूर पड़ती नती कारण के अईयां माहिती नी आपले छे इ बोली ने करवा मा आवे छे अवाज द्वारा करवा मा आवे छे माते कागड अने पेन नी अईयां जरूर पड़ती नती त्रीजो फाइदों छे सामान्य पनि प्रत्यक्स रिते थनार आ पधती मा बोलनार ने सामबढ़नार नो प्रतिभाव तुरंत मने चे एटले के जिया आ पधती प्रत्यक्स प्रत्यक्स अदले साम सामे मेठेली व्यक्तियोवद्य थाई टेथी बोलनार जे माईधी रजु करे छे, ते सामभणनार सामभडे छे, अने तरत प्रतिभाव आपे, छे प्रतिभाव एक ले फिडबेक एडों 5 जवाब आपे छे, एटले कि जो कोई गुच्वण भरी परिष्तिती सर जाए, एटले कि सामभणनार ने बोलनार द्वारा रजुकरवा मावेली माहिती जो बराबर न समझाए तो गुच्वन भरी परिष्थिती उभी थाए त्यारे त्यानू निराकरण पन तुरंत जे लावी सकाई छे एटले के साभणनार छे एन जो बराबर माहिती न समझाए तो योग्य प्रतिभाव आपतो न थी औने ते थी बोलनार व्यक्ती छे ए वी जी पधяти नो उफ्योग करी अने सामभणनार ने माहिती समझाए नो प्रयतन करे छे ते थी गुच्वन भरी परिष्थिती नो निकान तरतव लावी शकाई छे कारण के बोलनार अने सामभणनार अहियां प्रत्यक्स एलेके सामसा में होय छे त्यार पजी चौत्व फईदव चे नो सामभणनार तरफ थी मढतो त्वरित प्रतिभाव बोलनार ने उच्छा प्रेरखने प्रेरणा दाई बने छे शामभणनार अने बोलनार आ पद्धतिमा बनने प्रतियक सववा थी सांबनार द्वारा जे माहीती रजु करवा मा आवे ते माहीती सांबनार ने बराबर समझानी के नहीं ए बोलनार द्वारा माहीती रजू करवा मा आवती होवा थी सांभणनार एनो प्रतिभाव आपे छे अने जो सांभणनार हकारात्मक प्रतिभाव आपसे तो बोलनार नो उच्सा वदे छे आने बोलनार ने वधुने वधु सारु तक प्राप्त थाई छे अने एना माटे प् प्रत्म फाइदों चे बोलनार और अने साबढ़नार प्रत्यक्स प्रत्यक्स अडले साम सामे होवा थी जो माईती संचार मां कोई क्षती रही जाए तो तरतज सुधारी सकाई छे तेथी आप ददी मां और सफ़ड़ानी सक्यता बिलकूल ओची चे कारण के आप ददी चे य अमेशा सफड़ पुर्वार थाई शे कारण के बोलनार और सामबढणार बनने एक बीजानी साम सामे होई छे अने जो कोई क्षती रही जै तो सामबढणार तरतज रजवात करे छे अने बोलनार छे इस सुधारी सके छे यारपची छट्टों फाइदों चे नो सामबढण जो निरक्षर होई तो पड़ माईती संचार सक्य बने छे खास दियान आप जो सामबढणार निरक्षर निरक्षर नो आर्थ सुधाई के जेने अक्षर गनान मेडवेलू होई नहीं एटले के अभण व्यक्ति पन बोली ने माईती संचार नी प्रक्रिया मा भाग लई सके छे एटले के अईया सिक्षण नी जरूर पड़ती न थी मोखिक माईती संचार अभण व्यक्ति पन करी सके छे आ सवती मोटा मा मोटोय नो फाइदो छे त्यार पछी आ पद्धती मां समय नो बचाव थाए छे एटले के बोली ने माईती पोचारवानी होवा थी समय नो ब बने छे बोली ने माईती मुकलवा करता जो लेखित मा मुकलवा मा आवे तो लेखित ने सर्खामणी मा अईया समय के वो थाए छे कोछो जाए छे तो आता है ना फाइदाओ त्यार पछी जोई ए मोखिक माईती संचार नी पद्धती नी मरियादाओ सुआए शके के आ पद्धती मा केटलाक स्वरूपों जिवा के समवाद चर्चा जेवा जेवा पद्धती ना स्वरूपों छे एमा जो क्यारे वाद विवाद मा परिणा में तो मोखिक माईती संचार छे ए और सफ़ड पुर्वार थाई सके छे घणी वकत चर्चा छे खुबज लंबई जा त्यारे आप द्धती छे एमा धारी सफ़ड ता मर्ती न थी अथ्वा तो आप द्धती छे पुर्वार थाई जे हेतु थी आपरे चर्चा करता होई ते हेतु सिद्ध थैशकतो न थी एक लेके माहीती संचानी प्रक्रियाँ छे अईहां आवरोधाई छे त्यार पाच्छी बीजी मर्यादा छे जो उपर युगत संजोगों मा आवा संजोगों उपाथाई के बाद वीवाद थैजाए चर्चा लंबा समय सुद्Я चालवा मने तो समगे अने EM إ enough with the सक्तिनों बघार थाई फेलिभफ आथलेकर ऊपार युप्त चंजोगों मात ज्यारे चर्चा लंबाई ज्याएं й जरूरी चर्चा थवा लागे त्यारे समय अने EM 16 everything you do त्यार पच्छी आवे, त्रीजी मरियादा, कहेल, बोलेल, सांपडेल, अने संपडावेल, माहीती नी, विश्वस नियता हम्मेशा, उच्छी वाई, छे, घणा कहता हैं, के बोला है, आप की दू तू, पच्छी मीठू मर्चू थोड़ू को मेरी, अने बीजोती जाने के, आम, पाट मी, छटी, दस मी व्यक्ति पासेल जाई, त्या माहीती चे, एनो अर्थ नो, अनर्थ थाई गयो, ओई, छे, एटले के, कहेल, बोलेल, सांपडेल, अने, संपडावेल, आवा प्रतार नी माहीती चे, एनी, विश्वस नियता चे, बहुँज, ओची जोगा मडे, छे, लोको एमा, विश्वास करता, नथी, ने, आ प्रती चे, बहुँज, विश्वस नियता प्रती गणाई, नहीं, त्यार पची, चोथी मरियादा चे, मौखिक, माहीती संचार, लेखित पुरावानी, गेराजरी मा, आधार भूत गणातो, नथी, एटले के, मौखिक, म आधार भूत गणवामा आउती निती, आधार भूत एटले साबीती स्वरूपे, एने, रजुकरी सकाती, नथी, पाच्मी मरियादायनी चे, जो, माहीती, विशद, के, विश्वत्रूत होई, तो, बोलनार पक्षे, आ पद्धती द्वारा, सफडता मरती, नथी, एटले क माहीती चे, इक खुबर वधारे प्रमान मा होई, तो, बोलनार चे, इलामा समय सुधी, आ माहीती याद राकी सकतो नथी, अथ्वा, बोलवा मां एने, तकलीप पड़े, छे, एटले के, सफडता प्राप्त थती, नथी, ज्यारे माहीतीनू प्रमान के होई, पची छटी मरियादा चे, मोखिक माहीती मा, बोलनार अने, सांभणनार ने, तबक्कावार, लामबा समय सुधी, याद रही सकती, नथी, ज्यारे मोखिक माहीती संचानी पद्धतीनों उप्योग करवामा आवे, तो, जे माहीतीनू आदान अने, प्रदान करवामा आवे आवे, आ माहीती छे, इबोलनार अने, सांभणनार बनने ने, तबक्कावार, तबक्कावार अटले एक पची, एक सब्दो सह, याद रही सकती, नथी, लामबा समय सुधी, याद राखवानू कारिया चे, यही आवरू बने, छे, एक आरन के लामबा समय सुधी, याद रा तो, नथी, माते, आप दतीनी एक मरियादा बने, छे, त्यार पची छे, मौखिक माहीती छे, ए, मूड स्वरुप मां जाडवी सकाती, नथी, एक लेके बोलनार द्वारा, जे माहीती रजुकरवा मां आवे छे, आ माहीती एना, मौड स्वरुप मां, लामबा समय सुधी, एने साच्वी सकाती, नथी, आ मौखिक माहीती संचानी मरियादा, छे, जो लेकेत माहीती होए, तो एने फाइलिंग करी, अने लामबा समय सुधी, साच्वी सकाय, छे, त्यार पची, आठमी मरियादा छे, एनी, आ पद्धती मां, बोलनार नी, वक्त्रुत्व छटा, अन अने रजुआत योग्या न होई, तो अर्थनो अनर्थ थाई सके छे, खास द्यान आप जो विद्यार्थी मीत्रो, कि जो आपद्धती नो उप्योग करवा मां, आवे, अने बोलनार नी, वक्त्रुत्व छटा, वक्त्रुत्व छटा, अने बोलवानी आवड़, अने रज जो बराबर न होई, तो आप द्धती छे, इबीन उप्योगी थाई, छे, अने गणी बधी वक्त, अर्थनो अनर्थ थवानी शक्यतावपन रहे छे, अने सवती छेली मर्यादा छे, बोलनारे, बोलता पहला, हमेशा विचार करवो, रहे, एक वक्त, मोमा थी निकडेला सब्धों पाच्छा खेची सकादा न थी, एलेके आप द्धती नियंदर बोलनारे, बोलता पहला, हमेशा जे, बोलवानु छे, एना विच्छे विचार करवो पड़े, छे, कारण के, जो एक वार मोमा थी खोटू बोली जेवन, तो ये पाच्छा सब्धों खेची सकादा न थी, तो में लेकित माहिती संचार होई, एमा जो खोटू लखेगी होई, तो तो में एने अंदर सुधारों करी, सबों परन्तु मोखिक माहिती संचार मां, एक वकरत मोमा थी सब्धों निकडिया, एने पाच्छा खेची सकादा, न थी, एलेके मोखिक माहिती संचार नि बोलू जो ये तो आतू लेखित मोखिक माईती संचानी पद्दती है नहीं फाइदा आने मरियादा आभार